वेल्लो गाइज एम विशाल वेल्कम टू बेसिक एलेक्रिकल इंजीनिरिंग इस वीडियो में डिसक्स करेंगे इफ्रेंस बिविन लाइन वोल्टेज एंड फेस वोल्टेज तो इस लाइन वोल्टेज क्या होती है इसको समझने से पहले मैं आपको कुछ बेसिक्स बताता अजहां हिए इस तरह हमारी जो में तर्वेज बता है इसता है अदे के जो होता है व्हां ही ट्र repeated आप करके आप को transmit की जाएगी फिर जो आपके जैसे डेली consider करें तो डेली में जो हमारे लोकल एरिया की Distribution Sub77 होते हैं उदस्टेप डाउन T्रांस्पार्मर होते हैं ज्चोंकि इस्टेप डाउन जो ट्रांस्प्रमर होते हैं वह आपके delta to star connection वाले transformer होते हैं इसमें क्या होता है जो primary होती है 望 delta connection होती है और secondary जो होती है वो star connection होती है अब जो star connection है यही मैंने figure को यहाँ पर बनाया यह आपको figure दिख रही है यह star figure के अंदर क्या होँ कि आपको 3 phase गीवन है एक आपके पास r phase गीवन है और एक आपके पास Y face given है जब इन तिनों को face को हमने R, Y, B से denote करा है तो इनका common neutral हमने point निकाला है जिसे हम N कहते हैं, so guys line voltage और face voltage क्या होती है, अब आपको clear होगा जो हमारी face voltage होती है हम कहते है हमारे घर में 220 220 volt की AC supply government हमारी घर में provide की जाती है, जो की face voltage होती है face voltage वो voltage होती है voltage difference between any phase and neutral के बीच का जो difference होता है, वो होता है हमारा face voltage, means guys, आप अगर R phase को consider कर रहे हैं, तो R और neutral के बीच का जो voltage difference होगा वो आपका 220 volt होगा so guys, अगर आप किसी भी एक phase और neutral के बीच का अगर voltage measure करते हैं, तो वो 220 volt आता है, तो उस voltage को कहते हैं, face voltage, किसी भी एक phase और neutral के बीच का voltage, face voltage okay, line voltage क्या होता है line voltage होता है, किसी भी दो face के जो बीच का difference होता है वो होता है, आपका line voltage जो की 4 तो 40 volt है, प्रॉक्स होता है okay, जो face, जो line voltage का formula है, वो है, VL equals to root 3 into VP, जो कि यह एक basic formula है, अगर आपको face voltage पता है, line voltage calculate करना है, तो root 3 से आप multiply करके उसकी value find कर सकते हैं, जो कि line voltage, face voltage में यही difference है face voltage जो होता है, किसी भी phase और neutral के बीच का जो difference होता है चाहें वो R phase हो, B phase हो, और Y face हो, Y और N के बीच में भी जो difference होगा 220 V होगा, और बट जो आपका line voltage होता है, वो difference between any two faces के बीच का, जो voltage difference होता है, वो आपका line voltage होता है तो कि यह था एक small topic, अगर video सही लगी हो तो आप हमारी इस video को like करें, मैंच यान को subscribe करें, thank you